Hello students, I am Jitendra Kumar Sharma, your math teacher. Today we will continue with our chapter number 15 of class 3. The chapter name is Distribution of Fraction. Dear student, we already completed our first part in previous classes. There we will take a intro about the fraction. Fraction होता क्या है, fraction के जो पार्टीशन है उनको हम कैसे रिराइट करते हैं, कैसे हमने ये देखा था कि फुल ऑफ नंबर के बाद में जो हमारे fraction नंबर्स हैं उन्हें हम कैसे राइट करेंगे, उसका प्रोनाउंसिएशन करें कैसे करेंगे, मैथमेटिकल लैंग्वेज में हम कैसे राइट कर पाएंगे, ये सब चीज़ें हमने डिस्कस कर ली थी in our part 1. In this part, it means today we will start our next part, that is our part number 2, and in this part we will solve many types of questions. So we will start our exercise 15. तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी एक्सरसाइज. सो यहाँ पे है हमारा first question and question says write the fraction of shaded portion. So dear students, here is the images, and in this images हम ये देख पाएंगे कि some of part will be shaded. उस पार्ट को हम कैसे राइट कर पाएंगे उसको हमें राइट करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हम देख पा रहे हैं द होल सर्कल, ये हमारा एक पूरा सर्कल है जिसका हाफ पार्ट कैसे किया गया है, इसको शेडेड किया गया है। इन शॉर्ट हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम यहाँ राइट करेंगे 1/2। इट मीन्स कौन सा part, 1/2, and we can call that half also, ठीक है। सो हमने यहाँ पे इसको राइट कर दिया। सो यहाँ पे हम ये देख पा रहे हैं भाई इसका हाफ पार्टीशन शेडेड है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। 1 2 एंड 3, होल जो सर्कल है उसके 3 पार्टीशन किए गए एंड इसमें से हम ये देख पा रहे हैं जो इसका थर्ड पार्ट है उसे शेडेड किया गया। सो 1/3 is the name, okay, 1/3। चलिए नेक्स्ट की ओर मूव करते हैं। इन दिस पार्ट हम ये देख पा रहे हैं a whole circle complete and 1/2 also. So we know 1 and 1 and half, so we call that 1 and half. So यहाँ पे हम देख रहे हैं 1 एंड 1/2, ओके। चलिए नेक्स्ट की बात करें। सो यहाँ पे होल सर्कल का कितना पार्ट किया गया है, 1 2 3 4। सो पूरा सर्कल उसमें हमने फोर्थ पार्ट को शेडेड किया है। सो 1/4 और कॉल we quarter also, okay. चलिए नेक्स्ट की ओर मूव करते हैं। सो यहाँ पे हम देख पा रहे हैं 1 complete circle and fourth part of the circle. So how can we write that, 1 and 1/4. Clear? चलिए in this question we can check 1 2 and half. So we will write 2 and half. जितना पार्ट हमारे जो पिक्चर है, फिगर्स हैं, उनका शेडेड है, हमें उसे फाइंड करना है और उसे राइट करना है। तो यहाँ पे हमने किया, भाई हमने देखा 1 part, 2 complete circle, so we write full number of 2 and half of the circle, so we write half number. So and finally हमारा रिजल्ट क्या निकल के आया, 2 एंड 1/2। सो यहाँ पे हमने इसको कंप्लीट किया। चलिए नेक्स्ट की ओर मूव करते हैं। Question 2 says The question says set the picture as per given instructions. So यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन हमें दिए गए हैं। देखिए one fourth is mean quarter. So ये पूरा होल जो हमारा रेक्टेंगल है उसका हमें कौन सा पार्ट शेडेड करना है भाई, हमें करना है one fourth, it means quarter part. तो चलिए स्टार्ट करते हैं विद द कवर अप और शेडेड। चलिए स्टार्ट करें। वन फोर्थ करना है, इजीली हमने क्या किया है, इसका वन फोर्थ पार्ट को कवर कर दिया है। So clear, you can see ना, हमने वन फोर्थ पार्ट को कवर कर दिया। In the next we can check, हमें कौन सा पार्ट करना है भाई, हाफ पार्ट करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं विद द हाफ। सो यहाँ से हम स्टार्ट करें, हम इस पोर्शन में भी कर सकते हैं, अदर पोर्शंस में भी कर सकते थे, बस हमें इक्वली हाफ डिवाइड करना है इसे। सो हमने यहाँ पे इसको हाफ को कवर कर दिया। यू कैन सी ना, that is our half part. Half part को हमने शेडेड कर दिया, हाफ एज इट इज है। सो ये हम इसको पिक्चर को जब हम देख पा रहे हैं तो क्या हमारे मुंह से क्या निकलता है, हमारा आंसर क्या होता है, हमारा आंसर ये होता है भाई हाफ पार्ट इसका कवर है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट की ओर मूव करते हैं। सो यहाँ पे हाफ, अब हम हाफ को दूसरे टाइप से करेंगे। देखिए ऐसे भी कर सकते हैं, इक्वल हैं, ठीक है। सो हमने यहाँ पे हाफ पार्ट को फिर से कवर कर दिया। सो, अब हमारा आंसर क्या होगा, सेम होगा भाई, फुल ऑफ रेक्टेंगल में से हमने हाफ को कवर किया है। चलिए नेक्स्ट क्या कह रहा है, one and a half. So one का मीन्स ये पूरा कंप्लीट, ये कंप्लीट होगा, ठीक है। सो हमने इसको कवर किया है, शेडेड हमें करना है इसे। सो हमने वन को तो कवर किया है, वन के बाद में जो हमारा नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो हमें क्या कह रहा है, देखो next says half. So half start करते हैं, वन एंड हाफ। चलिए next is one and a quarter. So one तो कंप्लीट है एज इंस्ट्रक्शन, वन तो हमारा कैसा है भाई, कंप्लीटली। सो वन को तो हमने कंप्लीट किया। देन आफ्टर इट हमें और कितना करना है, देखिए quarter. And what is the quarter, quarter means one fourth part of the number. So यहाँ पे हम इसके बाद में इस पूरे का फोर्थ पार्ट लेंगे, कोई सा भी पार्ट हम ले सकते हैं और उसे क्या करेंगे, कवर कर देंगे। सो यहाँ पे इजीली वी कैन से हमने वन एंड क्वार्टर को कवर कर दिया है, ठीक है। चलिए तो ये था हमारा क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। The next question says Write following in mathematical form. So यहाँ पे हमें पिक्चर शो होंगी, उनके नेम्स हमें शो हो रहे हैं, बस हमें उसे मैथमेटिकल लैंग्वेज में नाम देना है या मैथमेटिकल लैंग्वेज में राइट करना है। Quarter, it means one fourth, you can see the picture, it means whole का हमें फोर्थ पार्टीशन मिल रहा है, शेडेड का दिख रहा है ना सभी को। 1 2 3 4 पार्ट कन्वर्ट किए होल सर्कल के, उसमें से हमने 1/4 यानी कि हमारा जो फोर्थ पार्टीशन है उसे हमने कवर अप किया है यहाँ पे। सो इसका मैथमेटिकल लैंग्वेज में क्या नाम होगा, क्या प्रोनाउंसिएशन होगा, 1/4। In the next we can check 1 2 3 4, 4 part किया है बट 2 पार्ट को कवर अप किया है, इट मीन्स 4 का हाफ को कवर अप कर लिया। सो यहाँ पे 1/2 कितना होगा, 1/2। In short we can say भाई सर्कल को अगर हम देखें तो 2 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया है, 1 पार्ट एंड अनदर पार्ट। इसमें से 1 पार्ट को क्या कर दिया, कवर कर दिया, 1 पूरे होल सर्कल का हाफ पार्ट हमने कवर कर लिया। चलिए नेक्स्ट की ओर मूव करते हैं। सो यहाँ हम देख पा रहे हैं थर्ड 3/4, इट मीन्स 3/4 को किया है। सो अब हम देख पा रहे हैं 1 2 3, कितना पार्ट हमने कवर अप किया है, 3 पार्ट किया है। So we write 3 of fourth, okay, 3 of fourth, it means हमने यहाँ पे कवर किए हैं फोर्थ पार्ट में से 3 पार्ट्स को। चलिए नेक्स्ट की ओर मूव करते हैं, 1 एंड हाफ। सो ये कंप्लीट हम देख पा रहे हैं। So we will write 1 and 1 upon 2, so we will write 1 and 1 upon 2 as our answer. In the next we will check 1 is completely, so we write 1 and at last fourth part of the circle, then we write as answer 1 upon, uh, 4. Okay, so final answer will be 1 and 1 upon 4. So यहाँ पे हमने ये देखा कि इतना सारा जो हमारा, आ, पिक्चर्स थे, फिगर्स थे, उन्हें हमने अरेंज किया है fraction में और हम कैसे उनको रिराइट कर पा रहे हैं इन आवर मैथमेटिकल लैंग्वेज में। सो ये था हमारा, आ, पार्ट, जिसमें हमने स्टार्ट की थी हमारी एक्सरसाइज 15 और उसको हमने यहाँ पे सॉल्व कर लिया। So dear student, keep watching, keep learning, see you soon in next part. Thank you.